bhilai वॉरियर्स एकेडमी द्वारा bhilai क्रिकेट एसोसिएशन के सहयोग से हॉस्पिटल सेक्टर ग्राउंड में नानी कप का आयोजन 23 दिसंबर से किया जा रहा है। इस ड्यूज बॉल क्रिकेट टूर्नामेंट में प्रदेश के विभिन्न जिलों से लगभग 12 टीमों ने हिस्सा लिया है। शनिवार को सेमीफाइनल मुकाबला किया गया। टूर्नामेंट का समापन 31 दिसंबर को होगा।
खिलाड़ियों को मंच प्रदान करने के उद्देश्य से bhilai वॉरियर्स एकेडमी के तत्वावधान में नौ दिवसीय रॉबिन की नानी की स्मृति में नानी कप टूर्नामेंट का आयोजन सेक्टर नौ हॉस्पिटल सेक्टर दशहरा ग्राउंड में किया जा रहा है। बता दें, नानी कप टूर्नामेंट में प्रदेश के विभिन्न जिलों से लगभग 12 टीमों ने हिस्सा लिया है। अंडर 14 क्रिकेट टूर्नामेंट में सेमीफाइनल मैच चार टीमों के बीच खेला गया। पहला मैच bhilai वॉरियर्स व स्टील सिटी के बीच खेला गया, तो वहीं अन्य टीमों ने भी यहां पर प्रदर्शन किया।
काफी खूबसूरत काफी अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं।
प्रशासन से ना मैडम ग्राउंड के लिए ना मैडम जो है ना मैडम ग्राउंड का जो है मैडम आज सामाजिक
वही तो मैंने पूछा आपसे। हम्म। इस टूर्नामेंट को लेकर आयोजक ने इस तरह की जानकारी दी है।
जी मैडम, ये जो मैच जो हो रहा है मैडम, ये ये नानी कप रॉबिन की नानी के नाम से होता है मैडम। ये ये इसका चौथा वर्ष है ये। और ये जो अभी इस साल जो हुआ है तेईस तारीख से स्टार्ट हुआ है मैडम, और ये इकतीस तारीख को इसका फाइनल होगा। इसमें टोटल बारह टीम आई थी मैडम, जो टोटल नांदगांव, durg, bhilai, रायपुर, बिलासपुर, ये पांच जगह से पूरा मिला के बारह टीम हुए थे, जिसका आज मैच जो खेला जा रहा है चार टीम सेमीफाइनल पहुंची है। पहला मैच जो है bhilai वॉरियर्स और स्टील सिटी के अगेंस्ट में है। इसके बाद जो दूसरा मैच जो होगा वो नांदगांव वर्सेस एकलव्य के अगेंस्ट में होगा। कल इसका फाइनल मैच खेला जाएगा मैडम, आज जो विनर जो होगा मैडम। ये इसका बस उद्देश्य है एक बच्चों को अच्छा प्लेटफॉर्म मिले मैडम, और बच्चों को bhilai में बीस बॉल का मैचेस यहाँ होते नहीं है मैडम यहाँ पे। जी मैडम, गर्ल्स भी है मैडम इसमें। इसमें हम लोग गर्ल्स का ये रखे मैडम कि ये अंडर फोर्टीन हो रहा है टूर्नामेंट, और हम लोग गर्ल्स अंडर सिक्सटीन तक अब इसको अलाउ किए हुए हैं। जो अंडर सिक्सटीन के गर्ल्स जो है वो खेल सकते हैं, और हर टीम में लगभग दो एक एक दो दो तीन तीन गर्ल्स खेले हैं।
इसका फाइनल मैच कब है?
कल थर्टी वन को है मैडम, थर्टी फर्स्ट। ऐसा टूर्नामेंट bhilai में होते रहना चाहिए मैडम। मैं बस यही चाहूँगा, बस मैं और कुछ नहीं, बच्चों को अच्छा प्लेटफॉर्म मिले, बच्चे आगे बढ़े मैडम। ये
आपका परिचय?
मेरा नाम विजेश कुमार है। मैं यहाँ क्रिकेट एकेडमी, मैं विजेश और एकेडमी चलाते हैं मैडम यहाँ पे, और ये चौथा साल है हम लोग आयोजन अच्छा करने की सोचते हैं, यही करवाते रहेंगे मैडम आगे भी, जितना अच्छा हो सके उतना करेंगे रॉबिन के सपोर्ट से मैडम। अभी इस साल हम bhilai, ये जो है लिखा हुआ ना affiliated by Bhilai cricket association जो है मैडम, इससे सहयोग मिल के ही हम साथ में इसको किए है मैडम। इस साल से हम लोग सपोर्ट में कर रहे हैं मैडम। उनका योगेश शाह जी है, उनका अच्छा सपोर्ट मिला मैडम इस बार। वो आए हमारे साथ में आके मैच का प्रोत्साहन बढ़ाए, वो हर दिन आते भी है, देखते भी है मैडम जो, और बोले कि जो भी मेरे से हेल्प लगेगा बताइएगा करके, तो वो बोले हैं कि जितना मेरे से होगा मैं उतना करूँगा करके मैडम।
वहीं एकेडमी के द्वारा शासन प्रशासन व बीएसपी प्रबंधन से अपील की गई है कि आने वाले समय में सहयोग प्रदान करते हुए इस दशहरा ग्राउंड को बच्चों के लिए संधारण करवाएँ, क्योंकि अक्सर इस मैदान में जो कि सी थ्री ग्राउंड कहलाता है, यहाँ प्रतिदिन रात को असामाजिक तत्वों का जमावड़ा लगा रहता है। साथ ही साथ इस ग्राउंड को अस्त व्यस्त भी कर दिया जाता है।
अ, हम लोग प्रशासन से ये सहयोग चाहते हैं कि ये इधर घेरा हो जाए ग्राउंड में, क्योंकि यहाँ पे असामाजिक तत्वों का जमावड़ा रहता है और यहाँ पे गाड़ियाँ ग्राउंड के अंदर घुसती हैं। इससे बच्चों को कई बार एक्सीडेंट होते होते भी बच्चे बच गए हैं। इसके लिए हम चाहते हैं कि प्रशासन हमारी कुछ सहायता करे, मदद करे और इसको घेरवा दे। तो इससे क्या है कि जो सवेरे मॉर्निंग वॉक करते हैं या जो भी बच्चे खेलते हैं वो टोटल सेफ हो जाएं। नहीं, वो तो किया जाता है, पर थोड़ा सा उन लोग भी अभी सपोर्ट करने लग गए हैं। पहले जो डिस्टर्बेंस करते थे अभी सपोर्ट कर रहे हैं, पर मेन है मैडम गाड़ी का, अगर घिरा जाएगा तो गाड़ी नहीं आने से हमारा बहुत वो सेफ हो जाएंगे हम, हमारे बच्चे भी। जी हमारे यहाँ लगभग डेढ़ लाख रुपए टर्फ विकेट बनाने के लिए और रोलर ये सब में हम लोग ने खर्चा किया है लोगों के सहयोग से, और कुछ आधा आधा से ज़्यादा फंड तो हमारा ही है।
bhilai वॉरियर्स को पहला झटका लगते हुए कृपया आउट होगा पवेलियन की ओर जा रहे हैं।
बहरहाल इस नौ दिवसीय टूर्नामेंट का समापन 31 दिसंबर को किया जाएगा। विजयी टीम को उचित पुरस्कार के साथ नानी कप प्रदान किया जाएगा। निश्चित ही इस टूर्नामेंट से खिलाड़ियों को प्लेटफॉर्म मिलेगा और आने वाले समय में वे राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए अपने आप को तैयार कर सकेंगे। ग्रैंड ACN news के लिए शाहीन खान की report.